तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ inverter fridge के डीसी कंप्रेसर को किस प्रकार से चेक किया जाता है, ठीक है। ये हमारे पास inverter fridge है और ये डीसी कंप्रेसर है, ठीक है। तो हमने नॉर्मल कंप्रेसर तो जान रखे हैं किस प्रकार से करते हैं। तो ये है हमारे पास कंटिन्यूटी और कंटिन्यूटी और ये है हमारे पास एक क्लैम्प मीटर। दो तरीकों से हम सीखने वाले हैं और फाइनली करने वाले हैं कि किस प्रकार से उसको कंफर्म करें कि सही है या ख़राब है, ठीक है। तो वीडियो को आप लोगों को लास्ट तक देखना है। तो सबसे पहले देखिए कंटिन्यूटी करना आप लोगों को इस प्रकार से, यानी कि अपनी जो कंटिन्यूटी है वो जलनी चाहिए, ठीक है, दोनों तार आपस में मिलाने के बाद। फिर उसके बाद इसके देखिए तीन थिम्बल होते हैं, ठीक, जो हर कंप्रेसर के तीन ही थिम्बल होते हैं। बाकी डीसी का कंप्रेसर का जो चेक करने का तरीका होता है वो थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी चेक करेंगे अर्थिंग, यानी कि हमारा जो कंप्रेसर है वो कहीं से अर्थ तो नहीं हुआ है। तो एक जो थिम्बल है, मतलब सारे थिम्बलों पर लगा लगा कर उसकी बॉडी को टच करेंगे और बॉडी से टच करने के बाद हम देखेंगे कि हमारा जो कंप्रेसर है वो कहीं से अर्थिंग तो नहीं है, कोई सा पॉइंट मतलब मिस यूज़ तो नहीं हुआ, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, देखिए सारे जो कंटिन्यूटी है वो चेक कर लेनी है कि हमारे सारे तारों पर लाइट आ रही है या नहीं आ रही, ठीक है। तो इतना काम हमारा कंटिन्यूटी का होता है पूरा फाइनल। ये तो हमारा कंटिन्यूटी का क्या हुआ, काम फाइनल हो चुका है, यानी कि देखिए सब पे हमारी कंटिन्यूटी आ रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्लैम्प मीटर की, ये हमारा काम हो चुका फाइनल। अब बात करेंगे हम क्लैम्प मीटर की अपने, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले आप लोगों को क्लैम्प मीटर ले लेना है। क्लैम्प मीटर आप लोगों को कंटिन्यूटी स्टेटस पर करना है, ठीक है। यहाँ आप 200 के जो देख रहे हैं, जहाँ पर पी आवाज़ आती है, आप लोग इस प्रकार से घुमाओ और जहाँ पर मतलब दोनों तार आपस में मिला एक जगह मिलाते हैं मिलाते हैं, ठीक है। तो हमारा जो मीटर है वो पी पी की आवाज़ निकालना चाहिए, उस पर डाइवर्ट मोड उसको बोलते हैं, ठीक है। तो डाइवर्ट मोड पे यहाँ पर मैं एक बार मैं रख लेता हूँ। अब देखिए आप लोगों को यहाँ पर पूरा कंफर्म होने वाला है कि कंप्रेसर ख़राब है, सही है, ठीक है। अब आप लोगों को क्या करना है, बारी बारी से जो तीनों थिम्बल हैं उन तीनों थिम्बलों पर आप लोगों को लगाना है। सबसे पहले नीचे लगाना है आप लोगों को मैन पे, और यहाँ पर हमारे 20 पॉइंट आने चाहिए, यानी कि 20 पॉइंट टू आठ थ्री में कोई दिक्कत नहीं है, 20 पॉइंट आने चाहिए, ठीक। यानी कि एक पर हमारे कंटिन्यूटी 20 पॉइंट आए, दूसरे पर लगाए हमने 20 पॉइंट आए, यहाँ पर 20 पॉइंट टू, ठीक। अब हमारे क्या करना है, यानी कि सीधा सीधा सिंपल है कि तीनों थिम्बलों पे हमारे जो पॉइंट हैं वो 20 आने चाहिए, ठीक है। यानी जो कंटिन्यूटी है हमारी वो तीनों थिम्बलों पर किधर की साइड से किधर की साइड तक लगा लो, उसकी कंटिन्यूटी हमेशा बीस ही आनी चाहिए, ठीक है। यानी कि बड़ा और छोटा का भी मतलब अलग-अलग कंप्रेसर का वो होता है। तो आप लोग क्या करें, जितनी भी मतलब एक सी कंटिन्यूटी आनी चाहिए, यानी कि जीरो पॉइंट यानी कि बीस पॉइंट कुछ बीस पॉइंट कुछ, मतलब तीनों में बराबर बराबर आनी चाहिए, ठीक है। और जो डीसी का होता है हमारा वो उसका अलग होता है, उसका मतलब आपस में प्लस किया जाता है। तो इसमें हमारा जो डिफरेंस अलग होता है, इसमें क्या होता है हमारा सब में बराबर बराबर ही कंटिन्यूटी आती है, ठीक है। तो मैं मानता हूं दोस्तों आप लोगों ने बेहतर तरीके से अच्छी तरीके से सीखा होगा कि कंप्रेसर को किस प्रकार से चेक किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कोई अगली वीडियो में बेहतरीन वीडियो के साथ, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ऐसी ऐसी वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए धन्यवाद।